आज मैं आपको सुमेट्रिकल डिफरेंसे बताने वाली हूं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले काइडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करतीचिए बेल आकन के बटन को प्रेस करतीचिए तो सिमेट्रिकल डिफरेंसे क्या होते हैं इसका सेंबल है हमारा ये इसका जो काम होता है ये बिल्कुल एक माइनस की तरह वर्क करता है जैसे कि मैं आपको एक एक जैम्पिल के तौर पीद हूं कि अगर आपको हम एक कोशन आए आपके पास find a symmetric b इसको solve रहने के लिए आपके पास अपने दोनों elements की values given होंगी जैसे के values है हमारी a की a b c d f और b की हमने values ले ली जैसे के a c e and g ये हमने अपनी values ले ली अब इसका जो हमारा symmetrical difference आएगा वो क्या आएगा हमने अपने दोनों elements लिखे यहाँ पर a is equals to क्या है a b c d f b is equals to a c e and g जो common है वो हमने cancel के a c और कोई common है नहीं है b d f g e ये कोई common नहीं आ रहा है तो जो हमारा symmetrical difference आएगा वो आएगा b d alphabetic order के हिसाब से e f g इस तरीके से हम अपने symmetrical differences को find करते हैं और एक जो note के तोर पर मैं आपको एक बात बताऊँ तो ये याद रखिए के जो मेरा a symmetric b आता है ये बराबर होता है a union b और a intersect b अच्छा वो कैसे आएगा आ रहा है बराबर तो मैं आपको ये चीज़ भी शो करवा देती हूँ के अगर मैं यहीं पे इसका union निकालू तो इन दोनों values का union क्या आएगा जैसे कि union में मैं अपने all elements कहती हूँ और intersect में मैं हम common लेता है ठीक है तो मैंने अगर इसका union निकाला तो वो होगा मेरा a b c d e f g सही और वही अगर मैं इसका intersect लूँ तो intersection में में एक पास common क्या आएगा common के elements है इसमें हमारे a और c सही ये दो आगे मेरे common element अच्छा अब यहाँ पर ही कह गह रहे हैं कि ये इस चीज के करूँ तो a union b की क्या value है मेरी a b c d e f g minus a intersect c a c हमने minus किया remaining are b d e f g तो ये और ये बराबर आगे हमारे याद रिखी दोनों आपस में ही एकवाल होते है इस तरह से तो इसमें कोई confusion हो कोई problem हो तो नीचे comment box में मुझे जरूर बताएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए गा थैंक्स पूर वाचिं अलापस